ये जो आप बोट का speaker देख रहे हो, इसका कीमत लगभग आठ से नौ हज़ार रुपीज़ और इसको रिपेयर करने के बाद हमें मिलने वाला है पाँच सौ से हज़ार रुपीज़। ये स्पीकर्स किसी दूसरे टेक्नीशियन के पास गया था, उन्होंने खोल ही नहीं पाया था, जिसके बाद हमारे पास ये रिपेयर होने के लिए आया हुआ है। इसके अंदर प्रॉब्लम ये है कि इसका जो चार्जिंग जैक है टाइप सी का, वो बिल्कुल ब्रेक हो चुका है। ज़्यादा तेज़ी के साथ इसका पिन घुसाने के लिए गया था, जिसके बाद इसका पिन पूरा का पूरा टूट चुका है। तो अब हमें इसको अगर ठीक करना है तो इसका टाइप सी का जो जैक है उसको हमें रिप्लेसमेंट करना पड़ेगा। और इस टाइप सी रिप्लेसमेंट करने के लिए हमें कितना समय लगेगा, लगभग 30 से 35 मिनट समय लगेगा। और इस टाइप का जो speaker है ना, उसको खोलने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, आज की ये वीडियो देख लीजिए। और इस वीडियो के आखिर में आपको एक गोल्डन टिप्स दूंगा, जिसके मदद से आप कस्टमर से 500 से हज़ार रुपये चार्ज ले सकते हो। और अगर आपका दुकान कोई ऐसा जगह पे हुआ जहां पे आपका आसपास में कोई मार्केट नहीं है, तो उस जगह पे आप 1500 2000 भी ले सकते हो, क्योंकि इस टाइप का स्पीकर्स खोलने के लिए बहुत ही ज़्यादा हमें मेहनत करना पड़ता है। उसके साथ ही साथ इसके अंदर जो टाइप सी का जैक लगा हुआ है ना, ये आपको मार्केट से नहीं मिलेगा। कहाँ से मिलेगा और कितने रुपीस में मिलेगा, आज की इस वीडियो के आखिर में आपको पता चलेगा, तो इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। देखिए, ये हमारा बोट का स्टोन सीरीज का 1500 मॉडल है, जो कि 40 वाट का speaker है। इसको खोलने के लिए सबसे पहले ऊपर का जो ये हिस्सा है ना, इस हिस्से को बाहर निकालना है। और इसका चार्जिंग जैक को चेंज करने के लिए हमें पूरा का पूरा स्पीकर्स को डिसअसेंबल करना पड़ेगा। यानी कि जो शुरुआती दौर में इसको बनाया गया था ना, सारे जो अलग-अलग पार्ट्स को जोड़ के इकट्ठा किया था, वो सारे के सारे चीज को हमें खोलना पड़ेगा। तो इसको खोलने के समय एक दो जैक अगर टूट भी जाए तो कोई बात नहीं दोस्तों, जब आप लगाओगे ना उस समय किसी को भी पता नहीं चलेगा। और पता नहीं चलेगा मतलब यह है कि ये इसका जो जैक है ना, इतना ज़्यादा हार्ड होता है, अगर टूट भी जाए तो भी ये बहुत ही आराम से लग जाता है। उसके बाद देखिए, इसके दोनों हिस्से में इस तरीके का आपको बेल्ट दिखने को मिल जाएंगे और ये आपको ग्लू से चिपका हुआ मिलेगा। उसके बाद नीचे वाटर प्रूफिंग के लिए जो चीज़ दिया हुआ है ना, ये चीज़ आपको आराम से बाहर निकाल लेना है, क्योंकि इसके नीचे कोई भी ग्लू वगैरह नहीं दिया रहता है, सिर्फ इसका जैक के मदद से या जो लॉक के मदद से चिपका हुआ रहता है। अब इसके अंदर चार स्क्रू लगा हुआ है, चार स्क्रू को मैं खोल लूंगा और इसी सेम तरीके के जरिए इसका दूसरे साइड जो लगा हुआ है ना, ये सेम चीज उस दूसरे साइड को भी हमें खोलना पड़ेगा। उसके बाद ये जो हिस्सा बाहर निकल आया है और मैं जो भी हिस्सा इसके अंदर से निकालूंगा, हम एक एक करके सारे चीज को सेफ जगह पे रख लूंगा। अब इसका पीछे साइड यानी कि जो अगला साइड यानी कि लेफ्ट राइट दोनों साइड में ये चीज लगा हुआ है ना, तो यहाँ पे देखिए सेम चीज इसी साइड में भी लगा हुआ है। तो मैं इसको भी मैं सेम तरीके की मदद से इसको खोलूंगा। और आप कोशिश करिएगा जो जब रेड वाला बेल्ट को आप निकालोगे ना, तो इसके नीचे कुछ सपोर्टिंग के लिए जो ग्लू लगा हुआ रहता है, इस ग्लू को आपको अच्छे से क्लीन करना पड़ेगा। उसके बाद नीचे का ये जो हिस्सा है ना, इसको बहुत ही ध्यान से मतलब खोलना पड़ेगा। इस प्रकार के सारे जो वाटर प्रूफ वाला स्पीकर्स होते हैं ना, सारे के सारे अंदर इसी प्रकार के लगा हुआ रहता है, चाहे वो बोट का हो, चाहे वो किसी दूसरा कंपनी का हो, जेबीएल का हो, सारे स्पीकर्स के अंदर इसी प्रकार से असेंबल किया हुआ रहता है, लेकिन इसका खोलने का और असेंबल करने का तरीका अलग अलग स्पीकर्स के लिए अलग अलग हो सकता है। लेकिन अगर हम इसकी बात करें तो इसका इसी प्रकार से हमें खोला जाता है। लेकिन इसका ये जो देखिए, ये रबर का हिस्सा किसी भी कीमत में टूटना नहीं चाहिए। अगर टूट जाएंगे तो हमारे स्पीकर्स के जो साउंड है ना, वो साउंड सही से नहीं हो पाएगा। इसलिए ध्यान में रखिएगा, ये रबर का हिस्सा टूटना नहीं चाहिए या तो मतलब ब्रेक होना नहीं चाहिए, ये चीज़ आप ध्यान में रखिएगा। उसके बाद सेम तरीके के जरिए इसका चार स्क्रू को खोल लेंगे और चार स्क्रू को खोलने के बाद ये हिस्सा हमारा बाहर आ चुका है। अब क्या करेंगे कि ये चीज़ बाहर यहाँ पे देखिए इसी प्रकार से ये बाहर निकल आ चुका है। और एक चीज़ दिखाना चाहूँगा कि ये जो पहले रिपेयर कर रहा था ना, तो दो तीन जगह टूट दिया था, तोड़ दिया था। अब हम क्या करेंगे कि इसके नीचे जो स्विच या जो बटन्स दिया हुआ रहता है ना, उस बटन्स के ऊपर एक एक चीज़ दिया हुआ है, तो इस चीज़ को रबर को हम बाहर निकालेंगे। और बाहर क्यों निकालेंगे, क्योंकि इसके नीचे भी हमें स्क्रू देखने को मिलेंगे। तो इसको हटाने के बाद इसके नीचे का जितने भी स्क्रूज है वो सारे के सारे स्क्रूज को खोल लेंगे। और स्क्रू को खोलने के बाद ये हिस्से जो बटन्स का जो पीसीबी है ना, इस बटन्स का पीसी को पीसीबी को भी हम बाहर निकालेंगे, क्योंकि ये स्पीकर्स के अंदर इस पीसीबी को इस तरीके से लगाया गया है कि दोनों साइड में ये अटैचमेंट होकर रहेगा, यानी कि आधा हिस्सा लेफ्ट साइड में है, आधा हिस्सा राइट साइड में है। तो उन सारे स्क्रूज को खोलने के बाद अब इस चीज़ को दोनों तरफ से खोलने के लिए हमें छः स्क्रू और भी खोलना होगा। और आपके पास मान लीजिए कि सेम स्क्रू खोलने के लिए आपके पास स्क्रू ड्राइवर भी होना चाहिए, और मेरे ख्याल से सभी के पास स्क्रू ड्राइवर रहता है। अब देखिए सारे स्क्रू खोल गया है और खोलने के बाद हम क्या करेंगे, जो बटन दिया हुआ था, पीसीबी दिया हुआ था, इसको हमें ऊपर उठाना पड़ेगा। और हमने खोल लिया और खोलने के बाद देखिए दो अलग अलग हिस्से में ये बांट चुका है। अब हमें तो इसके पीसीबी के साथ कोई भी लेना देना नहीं है, क्योंकि ये चार्ज नहीं हो रहा था, इसलिए सिर्फ और सिर्फ हम चार्जिंग जो जैक लगा हुआ है ना, उस चार्जिंग जैक या पीसीबी जो लगा हुआ है उस पीसीबी को हम बाहर निकालेंगे। इसके लिए हम क्या करेंगे, इन दोनों स्पीकर्स को मैं साइड का हटा देता हूँ, क्योंकि इसके अंदर जो जैक लगा हुआ है इसके अंदर ग्लू होने के वजह से ये आराम से बाहर नहीं निकल रहा है। तो मैं जल्दी से इसको बाहर निकाल के इसका जो पीसीबी है ना चार्जिंग का, उस पीसीबी को खोल के आपको दिखाता हूँ कि किस प्रकार के इसके अंदर टाइप सी का जैक लगा हुआ है। स्पीकर्स को अलग करने के बाद ये जो रेड आप हिस्सा देख रहे हो ना, इस रेड हिस्से को बाहर निकालना पड़ेगा। और इसको बाहर निकालने के लिए भी हमें इसका स्क्रू को खोलना पड़ेगा। यहाँ पे चार स्क्रू दिया हुआ है। यहाँ पे देखिए, पहले तो मैंने इसको स्क्रू को खोल लूंगा। स्क्रू को खोलने के बाद इसका जो पीसीबी है ना, उसको धीरे धीरे हम बाहर निकालेंगे। और याद में रखिएगा, आप जो स्क्रू खोल रहे हो ना, ये स्क्रू अलग नहीं होना चाहिए, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि स्पीकर्स के अंदर सारे जगह पे अलग अलग टाइप का, अलग अलग साइज का स्क्रू दिया हुआ रहता है। तो आप ध्यान में रखिएगा, जब भी आप कोई भी चीज़ को खोलोगे ना, तो स्क्रू आप दोबारा लगाओगे तो उस टाइम सेम टू सेम होना चाहिए, नहीं तो हमारा जो ये वाटर प्रूफ का आई पी सिक्सटी एट जो रेटिंग है ना, ये हमारा काम नहीं करेगा, इसके अंदर पानी चला जाएगा। अब देखिए स्क्रू को खोलने के बाद इसका जो चार्जिंग का जो पीसीबी है ना, चार्जिंग जैक जहाँ पे लगा हुआ था, वो हमने बाहर निकाल लिया है। और बाहर निकलने के बाद आप इस रेड रेड हिस्से में से पीसीबी को बाहर निकालना है और बाहर निकालने के बाद जो हमारा टाइप सी का कनेक्टर है वो कनेक्टर किस टाइप का है ये हमें पता लगाना पड़ेगा, क्योंकि मार्केट में टाइप सी भी बहुत ही अलग-अलग टाइप का मिलता है। आप लोगों को पता होगा, जो लोग मोबाइल रिपेयरिंग का काम करते हैं ना, उनको अच्छे से पता होगा कि टाइप सी कितने प्रकार के होते हैं, क्योंकि सभी पीसीबी के अंदर अलग-अलग लगा हुआ रहता है। आप देखिए कि इसके अंदर जो एसएमडी टाइप का तो है, लेकिन इसका जो मेन ग्राउंडिंग के लिए या सपोर्टिंग के लिए जो लेग्स लगा हुआ है ये डीप पैकेज का, यानी कि डुअल इन लाइन पैकेज का है। तो इस टाइप का जो टाइप सी जैक है ये किसी भी मोबाइल के अंदर इस्तेमाल नहीं किया जाता है। ये टाइप सी जैक सिर्फ और सिर्फ स्पीकर्स और इसी प्रकार के मिलते जुलते चीज के अंदर लगाया जाता है, लेकिन मोबाइल के अंदर इस प्रकार का जैक को नहीं लगाया जाता है, क्योंकि मोबाइल के अंदर स्पेस कम होता है इसलिए। तो देखिए हमने ये टाइप सी जैक अब कहाँ से मिला है हमें, ये आपको बता देता हूँ। अगर आपको इस टाइप का टाइप सी जैक चाहिए तो आप हमारे online store Deep electronics lab shop वहाँ पे ले सकते हो। ये हमने बहुत ही मेहनत से ढूंढा हूँ। अगर आप ए, मतलब कोई भी स्पीकर्स का रिपेयरिंग का काम करते हो और वहाँ पे आपका टाइप सी जैक लगा हुआ है तो उसके उस समय आप इस टाइप का जैक हमारे ऑनलाइन स्टोर से ले सकते हो, आपको बहुत ही कम कीमत के अंदर मिल जाएंगे। अभी लिमिटेड क्वांटिटी में हम लोग आग लेकर रखता हूँ, क्योंकि पता नहीं कब कौन सा चीज़ काम में आ जाए, इसलिए हम लोग सारे चीज़ अपने पास स्टॉक करके रखता हूँ। जैसे कि मैंने ये टाइप सी का जैक रखा था। सिंपली आपको क्या करना है, गूगल पे जाके सर्च करना है Deep electronics lab online store, और जैसे ही आप Deep electronics lab online store पे क्लिक करोगे ना, Deep electronics lab shop dot in, वहाँ पे आपको एक सर्च बटन मिल जाएगा। वहाँ पे आप लगा दीजिए कि टाइप सी जैक, तो आपको ये वाले जैक देखने को मिल जाएंगे। तो आप उसके बाद इसको रिपेयर मतलब ऑर्डर करके आप अपने पास मंगवा सकते हो। इंडिया से आप किसी को भी, किसी भी कोने पे क्यों ना हो, आपको एक से चार दिन में डिलीवरी मिल जाएंगे। इसके लिए आपको हमारे वेबसाइट पे जाके सारे इंस्ट्रक्शन पढ़ना होगा कि कैसे आपको एक से चार दिन में डिलीवरी मिलेगा। तो जाके जब ऑर्डर करोगे उस समय आपको लिखा हुआ देखने को मिल जाएंगे। अब देखिए हमने यहाँ पे टाइप सी का जैक को सही सलामत यहाँ पे इंस्टॉल कर दिया हूँ और मेरे ख्याल से ये अब चार्ज हो जाना चाहिए। जो हमारा जो अभी चार्ज नहीं हो रहा था स्पीकर, वो काम फिक्स हो जाना चाहिए। तो इसके लिए हम सबसे पहले क्लीन करेंगे और क्लीन भी हम करेंगे तो बहुत ही अच्छे वाले पीसीबी क्लीनर से हम इसको क्लीन करेंगे, ताकि इसके अंदर कोई भी हमारा पेस्ट या कोई भी शोल्डर के जो बाकी हिस्सा है ना वो ना रह जाए। तो हमने अच्छे से क्लीन कर दिया हूँ और थोड़ा सा टाइम लगेगा इसको सूखने के लिए। तो सुखाने के बाद जैसे हमने इसको खोला था ठीक उसी प्रकार से इसको मैं असेंबल करूँगा। और असेंबल करने से पहले एक बार मैं इसको लगा के चेक भी कर लूँगा कि हमारा ये जो जैक है ना, ये जैक सही से काम करता है या नहीं, क्योंकि कई बार लगाने के बाद अगर कोई भी इधर उधर कोई भी ट्रैक अगर टूटा हुआ रह जाएगा ना तो उस समय काम नहीं करेगा। इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे ये देखिए ये लगा हुआ था पहले और हमने दोबारा लगाया हूँ। और यहाँ पे देखिए हमारे पास बहुत सारे ऐसा आपको पिन्स मिल जाएंगे, जिसको भी ज़रूरत है आप वहाँ से ले सकते हो। हम क्या करेंगे, अब मैं इसको पीसीबी के अंदर यानी कि फुल असेंबल करने से पहले इसको लगा के एक बार इसके अंदर चार्ज या जो हमारा टाइप सी का चार्जर का पिन्स होते हैं ना, वो डाल के देखेंगे कि हमारा चार्ज होता है, हो पाता है कि नहीं। अगर हो जाएंगे तो बहुत ही अच्छी बात है, अगर नहीं हुआ तो इसका पीछे का रीजन हम ढूंढेंगे और उसको सॉल्व करेंगे। तो चलिए हम इसको जल्दी से लगा देता हूँ और लगाने के बाद जो चार्जिंग टेस्टिंग का प्रोसेस है वो मैं आपको दिखाता हूँ ताकि आपको पता चले कि हमारा काम सक्सेसफुल हुआ है या नहीं। तो चलिए अब हम इसके अंदर टाइप सी चार्जर का पिन से इस पिन को डालता हूँ और देखता हूँ कोई रिस्पॉन्स हमें देखने को मिलता है कि नहीं। यहाँ पे देखिए चार्जिंग हो रहा है, यानी कि अभी पहले जो चार्ज नहीं हो रहा था अभी चार्ज नहीं होने का जो प्रॉब्लम था वो हमने सक्सेसफुली फिक्स कर दिया हूँ। और इस काम को करने के लिए लगभग 30 से 35 मिनट लगेगा। कहीं कहीं बार अगर आपको नहीं पता है तो उससे भी ज़्यादा समय लग सकता है। इसके बाद हम इसको सिंपली क्या करेंगे, असेंबल कर देंगे। जिस तरीके से हमने इसको खोला था सारे चीज़ हम एक एक करके एक एक स्क्रू को लगाएंगे और उसके बाद मैं आपको इसके अंदर गाना चला के सुनाऊंगा ताकि आपको पता चले कि हमारा ये जो चीज़ है ना ये सही से काम करता है कि नहीं। उसके बाद इसका वाटर प्रूफिंग के लिए हम ये जो ग्लू है ना, ग्लू भी लगा देंगे ताकि जब इस अगर गलती से भी पानी चला जाए या इसके अंदर पानी देकर बहुत सारे लोग टेस्ट करते हैं कि इसके अंदर पानी जाता है कि नहीं, इसको चेक करने के लिए, तो इस चीज़ को कंफर्म करने के लिए हमने फिर से दोबारा इसको वाटर प्रूफ बना दिया हूँ। और ये काम करने के लिए ही हमें इसके लिए चार्ज करना होता है 500 से हज़ार रुपये। आप चाहे तो इससे भी ज़्यादा ले सकते हो, क्योंकि अगर आपने ये काम ना करके नहीं दिया है ना तो ये पूरा का पूरा मतलब फेंकना पड़ेगा, क्योंकि इसका जो चार्जिंग का जो पीसीबी है ना, चार्जिंग का पीसीबी आपको मार्केट से नहीं मिलेगा। हमारे मोबाइल फ़ोन का जो चार्जिंग का पीसीबी है तो मिल जाती है बहुत ही आराम से, लेकिन इस टाइप का मतलब बॉक्स का चार्जिंग का पीसीबी नहीं मिलता है, इसलिए हमें चार्जिंग का जो पिन है उस पिन को ही हमें चेंज करना पड़ता है। चलिए एक हिस्से या एक साइड का तो ये चीज़ लग गया है, अब दूसरे साइड का भी लगा देता हूँ। और इसको भी वाटर प्रूफिंग करने के लिए जो हमारा ग्लू है उस ग्लू को भी लगा के हम इसको अपना काम को अंजाम देंगे। और मैं एक चीज़ आपको कहना चाहूँगा कि इस प्रकार का काम मैं क्यों करता हूँ, क्योंकि दोस्तों इस प्रकार के जो काम है ना ये बहुत सारे टेक्नीशियन नहीं करते हैं, इसको मतलब वापस भेज देते हैं, क्योंकि ये यूनिक काम होता है ना, और यूनिक काम करना बहुत ही पसंद आता है और मेरे ख्याल से आपको भी पसंद आना चाहिए। अगर आपको इस टाइप का यूनिक काम करना पसंद नहीं है तो आप इलेक्ट्रॉनिक्स फील्ड में सक्सेस नहीं बन पाओगे या आप सक्सेसफुल नहीं बनोगे, इसलिए इस टाइप का यूनिक काम आप करते रहिए और अपना एक्सपीरियंस और स्किल्स को बढ़ाते रहिए। अब देखिए जिस साइड से हमने खोला था फिर, फिर उसी साइड से हम इसको असेंबल भी कर देंगे। थोड़ा सा आपको हार्ड लगेगा लेकिन आपको सावधानी के साथ करना पड़ेगा। ये देखिए हमारा अभी स्पीकर कंप्लीट हो चुका है। अब मैं आपको इसके अंदर गाना चला के सुनाता हूँ कैसा फील होता है।
Ain't no love like a real love, but it goes so fast. All tied up like a captive. I'm to you. Used to put on my mind like standing on rainbows, playing it cool.
तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आए। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इसी प्रकार के वीडियोस अगर आप आगे आने वाले दिनों में देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आपके मन में किसी भी चीज़ को लेकर कोई भी सवाल या सुझाव है, नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।